आज हम बात कर रहे हैं kalpana chawla की। भारत की महान बेटी kalpana chawla करनाल, हरियाणा, भारत में जन्मी थी। उनका जन्म 17 मार्च सन उन्नीस सौ बासठ में हुआ था। उनके पिता का नाम श्री बनारसी लाल chawla और माता का नाम सन्योदती देवी था। वह अपने परिवार के चार भाई बहनों में सबसे छोटी थी। kalpana की प्रारंभिक पढ़ाई टैगोर बाल निकेतन में हुई थी। kalpana जब आठवीं कक्षा में पहुंची तो उन्होंने इंजीनियर बनने की इच्छा प्रकट की। उनकी मां ने अपनी बेटी की भावनाओं को समझा और आगे बढ़ने में मदद की। पिता से चिकित्सा या शिक्षिका बनाना चाहते थे, किंतु kalpana बचपन से ही अंतरिक्ष में घूमने की कल्पना करती थी। kalpana का सर्वाधिक महत्वपूर्ण गुण था। kalpana ना तो काम करने में आलसी थी और ना ही असफलता में घबराने वाली थी। आगे की शिक्षा वैमानिक अभियांत्रिक में पंजाब इंजीनियर कॉलेज चंडीगढ़ भारत से करते हुए उन्नीस सौ बयासी में अभियांत्रिक स्नातक की उपाधि प्राप्त की। वह संयुक्त राज्य अमेरिका के लिए उन्नीस सौ बयासी में चली गई और उन्नीस सौ चौरासी वैमानिक अभियांत्रिकी में विमान निरीक्षण की उपाधि टेक्सास विश्वविद्यालय आर्लिंगटन से प्राप्त की। kalpana जी ने उन्नीस सौ छियासी में दूसरी विज्ञान निष्ठा की उपाधि प्राप्त की और उन्नीस सौ अट्ठासी में कोलोराडो विश्वविद्यालय बोल्डर में वैमानिक अभियांत्रिकी में विद्या वाचस्पति की उपाधि पाई। kalpana जी को हवाई जहाजों में ग्लाइडरों व व्यावसायिक विमान चालक के लाइसेंस के लिए प्रमाणित उड़ान प्रशिक्षण का दर्जा हासिल था। उन्हें एकल व बहु इंजन वायुयानों के लिए व्यावसायिक विमान चालक के लाइसेंस भी प्राप्त थे। अंतरिक्ष यात्री बनने से पहले तो एक सुप्रसिद्ध NASA की वैज्ञानिक थी। सन उन्नीस सौ इक्यानवे में kalpana chawla ने अमेरिका की नागरिकता हासिल कर ली और NASA astronaut कोर्स के लिए आवेदन कर दिया। मार्च उन्नीस सौ पिचानवे में उन्होंने NASA astronaut ज्वाइन कर ली और उन्हें सन उन्नीस सौ छियानवे में पहली उड़ान के लिए चुना गया। उनकी पहली उड़ान अंतरिक्ष यान कोलंबिया फ्लाइट संख्या एस टी एस एट्टी सेवन में 19 नवंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को प्रारंभ हुई। इस अंतरिक्ष यात्रा के दौरान kalpana chawla समेत दल में कुल छह सदस्य थे। इसके उड़ान के साथ वे अंतरिक्ष की यात्रा करने वाली पहली भारतीय महिला और दूसरी भारतीय बन गई। इससे पहले भारत के राकेश शर्मा ने सन उन्नीस सौ में अंतरिक्ष की यात्रा की थी। अपनी पहली उड़ान में kalpana chawla ने लगभग एक करोड़ मील की यात्रा की, जो पृथ्वी की लगभग दो सौ बावन चक्कर के बराबर था। उन्होंने कुल तीन सौ बहत्तर घंटे में अंतरिक्ष में बिताए। इस यात्रा के दौरान उन्हें स्पार्टन उपग्रह को स्थापित करने की ज़िम्मेदारी सौंपी गई थी, पर इस उपग्रह ने ठीक से कार्य नहीं किया, जिसके स्वरूप इस उपग्रह को पकड़ने के लिए दो अंतरिक्ष यात्री विंस्टन स्कॉट और तकाओ दोई और अंतरिक्ष वाक करना पड़ा। इस गड़बड़ी की वजह जानने के लिए NASA में पाँच महीने तक जांच की, जिसके बाद यह गड़बड़ी kalpana की वजह से नहीं बल्कि सॉफ्टवेयर इंटरफेस और फ्लाइट और ग्राउंड कंट्रोल के कार्यप्रणाली में खामियों की वजह से हुई थी। कोलंबिया अंतरिक्ष यान हादसा और kalpana chawla की मृत्यु। भारत की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री kalpana chawla की दूसरी अंतरिक्ष यात्रा ही उनकी अंतिम यात्रा साबित हुई। अपने सभी अनुसंधान के उपरांत वापसी के समय कोलंबिया अंतरिक्ष यान पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करते ही टूटकर बिखर गया और देखते ही देखते अंतरिक्ष यान और उसमें सवार सातों यात्री खाक हो गए। NASA ही नहीं बल्कि संपूर्ण विश्व के लिए यह एक दर्दनाक घटना थी।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।